Good morning everyone, Shrimati Mohari Devi Taparia Girls College के यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। हम रीजनरेशन के बारे में पढ़ रहे थे, types of regeneration, mechanism of regeneration, regeneration के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए वो हमने ऑलरेडी पढ़ ली थी, उसके बारे में हमने ऑलरेडी स्टडी कर लिया था। एक लास्ट टॉपिक बच रहा है डिफरेंट एनिमल्स के अंदर, जो एनिमल किंगडम के अंदर जो भी मेंबर्स आते हैं, एनिमल्स आते हैं, उनके अंदर रीजनरेशन की क्या एबिलिटी होती है, क्या कैपेसिटी होती है, क्या वो सेम होती है, क्या वो अलग अलग कैपेसिटीज़ होती है, क्या कोई ऑर्गेनिज्म ज़्यादा रीजनरेट कर सकता है, कोई ऑर्गेनिज्म कम रीजनरेट कर सकता है, क्या ये फाइलम टू फाइलम वेरी करता है या स्पीशीज़ टू स्पीशीज़ वेरी करता है। इसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे कि रीजनरेशन की जो एबिलिटी है वो डिफरेंट काइंड ऑफ एनिमल्स में किस तरह की होती है। एनिमल्स बोलने का मतलब है different kind of phylums, animal kingdom में जो भी फाइलम आ रहे हैं उनके बारे में हम स्टडी करेंगे, ठीक है। तो एक चीज़ यहाँ पे साफ देखी गई कि एनिमल किंगडम में जितने भी मेंबर्स मौजूद हैं उनके अंदर रीजनरेशन की जो क्षमता है, रीजनरेशन की जो एबिलिटी है वो बिल्कुल अलग अलग है। ऐसा नहीं है कि एक ऑर्गेनिज्म रीजनरेट कर सकता है तो एनिमल किंगडम के सारे ऑर्गेनिज्म रीजनरेट कर सकते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। सो कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो कि रीजनरेट अपनी पूरी की पूरी बॉडी को कर लेते हैं, पूरा एक नया ऑर्गेनिज्म बना लेते हैं। कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो बॉडी का सिर्फ एक पर्टिकुलर पोर्शन ही रीजनरेट कर पाते हैं, और कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो कि रीजनरेशन कैपेसिटी को पोजेस नहीं करते हैं। उनके शरीर पे हाँ कोई माइनर कट लग गया, कोई वुंड हो गया, कोई घाव हो गया, तो जाके वो रीजनरेशन या फिर एक तरह से वो जो नए सेल्स फॉर्मेशन होते हैं जिससे वो घाव भर जाता है, वैसी कैपेसिटी शो करते हैं, ठीक है। नॉर्मली देखा जाए तो प्रोटोजोअन्स, स्पंजेस, प्रोटोजोअन्स में, पॉरीफेरन्स में और सिलेंट्रेट्स में, इनमें रीजनरेशन की एबिलिटी सबसे ज़्यादा देखी गई है। मतलब लोअर ऑर्गेनिजम्स जो हैं, लोअर एनिमल्स जो हैं, उनके अंदर रीजनरेशन कैपेसिटी ज़्यादा पाई गई है। प्रोटोजोआ हो, पॉरीफेरा हो, सिलेंट्रेटा हो, स्टार्टिंग के तीन फाइलम्स हैं, इनके अंदर रीजनरेशन कैपेसिटी ज़्यादा पाई गई है। तो आप ऑब्जर्वेशन में ये अपने लिख सकते हो, ये चीज़ आप लिख सकते हो कि जो रीजनरेशन की एबिलिटी है वो लोअर एनिमल्स में ज़्यादा देखने को मिलती है in comparison to higher animals, ठीक है। उसके अलावा ये जो रीजनरेशन है इसको सबसे पहले हाइड्रा में ऑब्जर्व किया गया। हाइड्रा कंप्लीट रीजनरेशन कर सकता है, और हाइड्रा में जो रीजनरेशन है ये ट्रेम्बले नाम के एक साइंटिस्ट ने सेवनटीन फोर्टी में डिस्कवर किया। Tremble, T R E M B L E, Tremble नाम के एक साइंटिस्ट ने सत्रह सौ चालीस में रीजनरेशन की जो एबिलिटी है वो हाइड्रा में डिस्कवर की कि हाँ रीजनरेशन जैसा भी कुछ होता है। मतलब कोई पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म अगर उसका कोई पर्टिकुलर ऑर्गन कट गया, डैमेज हो गया, तो वो वापस से ग्रो कर जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ सत्रह सौ चालीस में ट्रेम्बले नाम के साइंटिस्ट ने डिस्कवर की।
अब हम one by one animal kingdom के एक एक फाइलम को लेंगे और उसमें रीजनरेशन की जो एबिलिटी होगी उसके बारे में स्टडी करेंगे, स्टार्टिंग विथ फाइलम प्रोटोजोआ। तो सबसे पहले बात आती है प्रोटो। ये वीडियो दो भाग में डिवाइडेड रहेगा। कुछ एनिमल किंगडम्स के जो फाइलम है हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, कुछ जो है हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो दो पार्ट में ये वीडियो डिवाइडेड रहेगा। सबसे पहले बात करें अपन प्रोटोजोअन्स में, तो प्रोटोजोअन्स में किस टाइप की रीजनरेशन की कैपेसिटी होती है, ठीक है। प्रोटोजोअन्स की बात करें तो बॉडी का एक बहुत छोटा सा सेगमेंट भी मौजूद होगा तो बॉडी जो है वो रीजनरेट हो जाएगी, पर ज़रूरी ये है कि जो बॉडी का सेगमेंट मौजूद हो वहाँ पे न्यूक्लियस होना चाहिए, ठीक है। Body can be regenerated from small segment. शरीर का एक बहुत छोटा सा हिस्सा भी मौजूद होगा तब भी जो बॉडी है वो पूरी तरह से रीजनरेट हो जाएगी, पर शर्त यह है कि वो जो हिस्सा बचा हो उसमें न्यूक्लियस होना चाहिए, ठीक है। But it requires the presence of nucleus. Nucleus जो है वो प्रेजेंट होना चाहिए तभी रीजनरेशन हो पाएगा। अगर छोटा बॉडी सेगमेंट बचा है और उसके अंदर न्यूक्लियस नहीं है तो रीजनरेशन पॉसिबल नहीं है, ठीक है। सीलिया और फ्लैजिला जो है, सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म में सीलिया और फ्लैजिला पाया जाता है, ठीक है। तो सीलिया और फ्लैजिला अपने आप को रीजनरेट कर सकते हैं। Regeneration of cilia and flagella. Particularly protozoans की बात करें तो सीलिया और फ्लैजिला का जो रीजनरेशन है वो क्या होता है, सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म में होते हैं। तो regeneration of cilia and flagella in single celled organism, ये सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म में सीलिया और फ्लैजिला का जो रीजनरेशन है वो अप्रोक्स एन आवर और टू our, एक से दो घंटे के अंदर पूरा सीलिया या फ्लैजिला वापस से रीजनरेट हो सकते हैं। So the regeneration of cilia and flagella in single cell organism can be completed in one और टू आवर्स।
रीजनरेशन जो है सीलिया और फ्लैजिला का वो सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म में एक या एक से दो घंटे के बीच में हो सकते हैं। कंप्लीट रीजनरेशन जो है यहाँ पे सीलिया और फ्लैजिला का हो जाएगा अगर किसी भी प्रकार का डैमेज होता है तो। एग्जाम्पल की अगर अपन बात करें तो यूग्लिना, एस्टेसिया, ठीक है, इन सब के अंदर आम, ये सारे जो रीजनरेशन है वो होते हैं। उसके अलावा अगर अपन बात करें तो एक्टोप्लाज्म और मैक्रोन्यूक्लियस जो है वो इम्पोर्टेंट होता है रीजनरेशन इन प्रोटोजोन्स में। न्यूक्लियस की बात कर लो, nucleus and ectoplasm, nucleus and ectoplasm is important for regeneration in protozoans, is important in regeneration of protozoans. Protozoans के रीजनरेशन के लिए एक्टोप्लाज्म का होना, एक्टोप्लाज्म पता होगा आपको, न्यूक्लियस का होना एक तो ज़रूरी है, उसके अलावा एक्टोप्लाज्म एक्सटर्नल एनवायरनमेंट जो साइटोप्लाज्म भरा है वो एक्टोप्लाज्म का होना ज़रूरी है, तब जाके प्रोटोजोन्स जो है वो रीजनरेट कर पाएंगे। उसके अलावा बात करें तो प्रोटोजोन्स के अंदर मॉर्फोलैक्सिस टाइप का रीजनरेशन होता है, Morphallaxis type of regeneration, morphallaxis kind of regeneration आपको पता होगा, लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने ये स्टडी की थी जब टाइप्स ऑफ रीजनरेशन हमने पढ़ा था। अगर आपको नहीं पता है तो आप टाइप्स ऑफ रीजनरेशन वाला वीडियो जाके प्लेलिस्ट में देखिएगा, आपको वो मिल जाएगा। So morphallaxis type of regeneration जो है प्रोटोजोन्स में होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्पॉन्जेस की, ठीक है। प्रोटोजोन्स में तो देख लिया आपने किस किस टाइप के आ, क्या क्या वर्क होते हैं, ठीक। अब आते हैं स्पॉन्जेस पे, मतलब पॉरीफेरेंस पे। पॉरीफेरा की अगर अपन बात करें तो किस तरह की रीजनरेशनल एबिलिटी होती है उनके अंदर। पॉरीफेरा, इसमें आएंगे स्पॉन्जेस।
अब इनकी अगर बात करें तो इनके अंदर कैसे रीजनरेशन कैपेसिटी है, इनकी पूरी की पूरी बॉडी वापस से रीजनरेट हो सकती है। So the entire body can be reconstructed और can be regenerated from isolated body cell. ठीक है, entire body can be regenerated, पूरी की पूरी बॉडी जो है रीजनरेट हो सकती है from the isolated body cells, from the isolated body cells, मतलब जो बॉडी सेल बचे हुए हैं या फिर वो सेल्स जो कि अभी नॉन फंक्शनल हैं, किसी फंक्शन में कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे हैं। इन सेल को हम यहाँ पे बोलते हैं आर्कियोसाइट्स। ठीक है, इन सेल्स को हम यहाँ बोलते हैं archaeocytes. So entire body can be regenerated from the isolated body cell, those cells are known as archaeocytes. And then the cell rearrange and reorganize to form bilayered sponge body wall. The cells rearrange and reorganize to form body wall of sponge. ठीक है, बॉडी वॉल जो है स्पॉन्ज का बनाने के लिए ये वापस से रीजनरेट होते हैं, रीपैटर्न होते हैं, एक जगह अरेंज होते हैं, तब जाके वो बॉडी वॉल स्ट्रक्चर बन जाता है वापस स्पॉन्ज का। स्पॉन्ज के बारे में इतना ही था कि पूरी बॉडी रीजनरेट हो सकती है। जो आइसोलेटेड सेल है वैसे सेल हैं जिनके पास फंक्शन अभी मौजूद नहीं है, जिनको हम आर्कियोसाइट्स बोलते हैं, उनके से जो पूरी बॉडी है वो रीजनरेट हो सकती है। रीजनरेशन के समय जो सेल्स हैं वो रीअरेंज होते हैं और पूरे बॉडी का निर्माण करते हैं, बॉडी वॉल का निर्माण करते हैं। थर्ड अपन अगर बात करें that is coelenterates. ठीक है, सिलेंट्रेटा या सिलेंट्रेट्स। सिलेंट्रेट्स की बात करें तो इनके अंदर बहुत हाई रीजनरेशन एबिलिटी कैपेबिलिटी होती है। ठीक, so they have very high power of regeneration. Coelenterates के अंदर रीजनरेशन की बहुत हाई पावर होती है, बहुत ज़्यादा क्षमता होती है। इसी के अंदर हाइड्रा आता है और हाइड्रा के बारे में आप लोगों ने ऑलरेडी स्टडी किया था। सो, हाइड्रा में छोटे फ्रैगमेंट्स भी अगर बॉडी के बचे हैं तो वो पूरे ऑर्गेनिज्म को जन्म दे सकते हैं। अगर हाइड्रा का एग्जाम्पल लें तो small fragments of body Can give rise to whole organism. Body का अगर छोटा सा फ्रेगमेंट भी मौजूद है तो वो पूरे के पूरे बॉडी का एक छोटा सा हिस्सा भी मौजूद है तब भी वो पूरे ऑर्गेनिज्म को जन्म दे सकता है। ठीक है, उसके बाद अगर हाइड्रा को बहुत सारे पीसेस में कट किया जाए तो हर पीस नए इंडिविजुअल को जन्म देगा। अगर हाइड्रा को अलग अलग भाग में, पांच भागों में कट कर दिया जाए तो हर भाग नए प्रकार के ऑर्गेनिज्म को जन्म देगा, नए प्रकार के नहीं मतलब नए ऑर्गेनिज्म को जन्म देगा। पांच अलग अलग नए हाइड्रास जो हैं वो बन जाएंगे। ठीक है, उसके बाद अगर अपन बात करें तो इंटरस्टिशियल सेल्स जो होते हैं सिलेंट्रेट्स के, वो एक तरह से एम्ब्रियोनिक रिजर्व सेल का काम करते हैं। Interstitial cells acts as embryonic reserve cells, embryonic reserve cells. एक तरह से देखा जाए, सिंपल भाषा में मैं बोलूं तो इंटरस्टिशियल सेल्स जो होते हैं वो इनके स्टेम सेल की तरह इनके एडल्ट फेज में भी मौजूद रहते हैं। ये जो सेल्स होते हैं ये टोटीपोटेंट होते हैं। एम्ब्रियोनिक रिजर्व सेल्स जो हैं ये क्या होते हैं? टोटीपोटेंट। इनके अंदर क्षमता होती है कि ये आगे किसी और सेल में कन्वर्ट हो सकते हैं, किसी और सेल का फंक्शन जो है वो ग्रहण कर सकते हैं, किसी और सेल का फंक्शन परफॉर्म कर सकते हैं। तो ये किसी भी सेल में कन्वर्ट हो सकते हैं, इस कारण से टोटीपोटेंट है। तो इनके अंदर ये जो इंटरस्टिशियल सेल बोलने का मतलब दो फंक्शनल सेल के बीच में कुछ सेल रहते हैं। ठीक है, दो फंक्शनल सेल हैं किसी पर्टिकुलर ऑर्गन के, दो फंक्शनल सेल, उनके बीच में कुछ सेल जो हैं वो स्कैटर्ड है, बिखरे पड़े हैं, वो होते हैं इंटरस्टिशियल सेल, जो फ्लूइड में, इंटरस्टिशियल फ्लूइड में जो है वो बिखरे हुए रहते हैं। ठीक है, उसके बाद बात करें तो क्या होगा, these cell reaches the damage part and form blastema. जब भी रीजनरेशन की ज़रूरत पड़ती है तो ये जो एम्ब्रियोनिक रिजर्व सेल्स हैं, ये इंटरस्टिशियल सेल्स हैं, ठीक है, ये जो इंटरस्टिशियल सेल्स हैं, these cells ये क्या करते हैं, जहाँ भी चोट लगी है, जहाँ भी रीजनरेशन की ज़रूरत है वहाँ पे तुरंत पहुँचते हैं और वहाँ पे पहुँचने के बाद ब्लास्टेमा का फॉर्मेशन करते हैं। These cell reaches the damaged part, और डैमेज पार्ट पे पहुंचने के बाद फॉर्मेशन करते हैं ये ब्लास्टेमा का। पिछले वीडियो में बताया था मैंने ब्लास्टेमा क्या होता है। And forms Blastema, ठीक है, ब्लास्टेमा का फॉर्मेशन होता है इन सेल के द्वारा। ब्लास्टेमा पिछले वीडियो में जब हमने मैकेनिज्म पढ़ा था तो एक स्टेप आया था फेज ऑफ ब्लास्टेमा फॉर्मेशन, तो वहाँ पे ब्लास्टेमा के बारे में मैंने बताया था, ठीक है। अब हाइड्रा जो है उसके अंदर मॉर्फोलैक्सिस रीजनरेशन जो है वो देखने को मिलता है, शोज मॉर्फोलैक्सिस रीजनरेशन, ठीक है। मॉर्फोलैक्सिस रीजनरेशन मतलब ऑर्गेनिज्म कट करेंगे, जो नया ऑर्गेनिज्म बनेगा वो प्रीवियस ऑर्गेनिज्म के मुकाबले साइज में छोटा होगा, ठीक है। उसके बाद अगर अपन बात करें तो सिलेंट्रेट्स की अगर हम बात कर रहे हैं तो दो फेजेस होते हैं, आपको पता है, एक पॉलिप फेज होता है, दूसरा मेड्यूसा फेज होता है। तो जो पॉलिप फेज होता है एसेक्सुअल फेज होता है, और मेड्यूसा जो होता है वो सेक्सुअल फेज होता है। तो जो एसेक्सुअल फेज है वो जो होता है उसके अंदर रीजनरेशन कैपेसिटी ज़्यादा होती है और मेड्यूसा के अंदर कम होती है। So regeneration capacity is higher in polyp phase and less in medusa form. Higher in polyp form, uh, regeneration capacity is higher in polyp form than medusa form. Medusa के मुकाबले पॉलिप में रीजनरेशन कैपेसिटी जो है वो काफ़ी अधिक रहती है, काफ़ी ज़्यादा रहती है। पॉलिप फॉर्म जो है उसके अंदर रीजनरेशन कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा रहती है। सिलेंट्रेट्स के बाद हम बात करेंगे यहाँ पे प्लेटीहेलमिन्थ्स के बारे में। नेक्स्ट हमारा फाइलम आएगा प्लेटीहेलमिन्थ्स। इतना लिख लिया होगा आपने, I hope. Next हम बात करते हैं प्लेटीहेलमिन्थ्स। प्लेटीहेलमिन्थ्स के अंदर जो है क्लास टर्बेलेरिया आता है, जिसके अंदर फ्लैटवॉर्म्स मौजूद रहते हैं। एग्जाम्पल में हमने फ्लैटवॉर्म्स के बारे में भी पढ़ा था। Class Turbellaria consists of flatworms.
ठीक है, इनके पास कौन होते हैं? फ्लैट वॉर्म्स होते हैं और इनके अंदर बहुत ज़्यादा कैपेसिटी होती है रीजनरेशन की। So class Turbellaria consist of flat worm, that means planaria, and they have very high capacity of regeneration. इनके अंदर रीजनरेशन की बहुत ज़्यादा कैपेसिटी होती है। ठीक है, प्लानेरिया का एक कुछ स्पीशीज़ हैं जो कि जिनके अंदर बहुत सारे स्टेम सेल ऑलरेडी मौजूद रहते हैं, एडल्ट फेज में भी स्टेम सेल्स जो हैं मौजूद रहते हैं, ठीक है, जो कि रीजनरेट कर सकते हैं। They consist of totipotent cells that enables them, मतलब जो कि उनको रीजनरेट करने के लिए रीजनरेट करने की क्षमता देता है। Totipotent cell that enables them to them to regenerate. So they consist of totipotent cell that enables them to regenerate और helps them to for, for helps them to regenerate. ठीक है, उसके बाद अगर अपन बात करें तो यहाँ पे प्लानेरिया अपने बॉडी का कोई भी भाग, प्लेटफॉर्म जो है अपने बॉडी का कोई भी भाग को रीजनरेट कर सकता है। ठीक, पर एक यहाँ पे बात है कि यहाँ पे एक मिनिमम साइज चाहिए रीजनरेशन के लिए। So the minimum size of fragment can be that can be regenerated, minimum size of fragment, इसका मतलब ये है कि लम, लंबा होता है ऑर्गेनिज्म, इलोंगेटेड स्ट्रक्चर होता है, लॉन्ग होता है, तो उसके फ्रैगमेंट का ऐसा नहीं कि बहुत छोटा, बट एक पर्टिकुलर साइज है, उतना साइज चाहिए तभी जाके रीजनरेशन हो पाएगा पूरी बॉडी का। तो minimum size of fragment that can be regenerated is that can be regenerated is बहुत ज़्यादा छोटा सा, बहुत छोटा सा फ्रैगमेंट चाहिए कि एडल्ट एनिमल का जो साइज़ है उसका एक बटा टू सेवेंटी नाइन, एक बटा दो सौ उन्यासीवा हिस्सा जो है वो चाहिए रीजनरेशन करने के लिए। तो बहुत छोटा सा फ्रैगमेंट चाहिए, ठीक है, अप्रोक्स हज़ार सेल हो उतना क्या कहते हैं फ्रैगमेंट चाहिए। उसके बाद अदर प्लेटीहेलमिन्थ्स जो हैं, इस प्लेटफॉर्म के अलावा जो प्लेटीहेलमिन्थ्स है वो जो है रीजनरेट नहीं करते। Other platyhelminths Do not regenerate, ठीक है। अदर प्लेटीहेलमिन्थ्स जो है वो रीजनरेट नहीं करते। उसके बाद बात आती है एस्केहेलमिन्थ्स की। फिफ्थ जो है वो है एस्केहेलमिन्थ्स। एस्केहेलमिन्थ्स, इनके अंदर क्या होता है? एस्केहेलमिन्थ्स की बात करें तो इनके अंदर बहुत लो पावर होती है रीजनरेशन की, ज़्यादा पावर रीजनरेशन की नहीं होती है। ये सिर्फ अपने कुछ जो डैमेज हो गया बॉडी पार्ट उसको हील कर सकते हैं, घाव को भर सकते हैं, ठीक है। Do not have ability, not do not have high ability to regenerate, do not have high ability to regenerate. Regenerate करने की हाई एबिलिटी नहीं होती। They can only, ये सिर्फ कुछ घाव हो जाए, माइनर डैमेज हो जाए उसको भर सकते हैं। They can only heal superficial damage, they can only heal superficial damage. बोलने का मतलब है कि छोटा मोटा अगर कोई डैमेज होगा सिर्फ उसी को ये भर सकते हैं, उससे ज़्यादा ये कुछ नहीं कर सकते रीजनरेशन में। सो, ये था आज का पांच हमने फाइलम्स के बारे में स्टडी की, उनकी रीजनरेशनल कैपेसिटी के बारे में डिस्कस किया। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के बचे हुए फाइलम्स, उसके अलावा जो कॉर्डेट्स हैं, कॉर्डेट्स के अंदर हम डिफरेंट टाइप के टेट्रापोड्स, इनके बारे में अलग अलग टाइप से पढ़ेंगे, ठीक है। और फाइनली हम कुछ फैक्टर्स के देखेंगे जो कि रीजनरेशन को प्रभावित करते हैं। आज का वीडियो हम यहाँ ओवर करते हैं। रीजनरेशन एबिलिटी हमने मैमल्स में देख, एनिमल्स में देखी, Protozoa, Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes and Aschelminthes में क्या रीजनरेशन एबिलिटी होती है वो हमने देखा। प्रोटोजोआ, पोरीफेरा और सिलेंट्रेटा, ये आपको याद रखना है कि इनमें रीजनरेशन की जो कैपेसिटी है वो सबसे ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। प्लेटीहेलमिन्थ्स की अगर हम बात करते हैं तो प्लेटीहेलमिन्थ्स में टेपवॉर्म, और अगर हम सिलेंट्रेट्स की बात करें तो वहाँ पे हाइड्रा, ये दो ऑर्गेनिज्म है जिनके अंदर रीजनरेशन एबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है और अपने बॉडी के पूरी बॉडी को रीग्रो करा सकते हैं, साथ ही साथ बॉडी के किसी भी ऑर्गन को वापस से ग्रो करवा सकते हैं। उसके अलावा जैसे ही जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे ये जो रीजनरेशन की एबिलिटी है वो धीरे धीरे कम होती जाएगी, ठीक है। हायर ऑर्गेनिज्म में रीजनरेशन कम पाया जाता है लोअर ऑर्गेनिज्म के मुकाबले, इसलिए हमने देखा कि जो स्टार्टिंग के सबसे प्रिमिटिव या प्रीमेच्योर ऑर्गेनिज्म है, अनडेवलप्ड ऑर्गेनिज्म है, उनके अंदर रीजनरेशनल कैपेसिटी ज़्यादा पाई जा रही है। आज के वीडियो में आज का वीडियो हम यहाँ ओवर करते हैं। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा जितनी बातें मैंने बताई, जितनी बातें मैंने लिखी और आपने इसको नोट डाउन किया होगा।
सो, अगर आज का वीडियो पसंद आया हो, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you very much.